एक महीने का समय लगभग हो चुका है, पाकिस्तान द्वारा एक प्रोपोगंडा चलाया गया था। आपने उस प्रोपोगंडा के बारे में ज़रूर सुना होगा और वो ये था कि turkey और पाकिस्तान के पायलट्स ने राफेल के सारे सीक्रेट्स जान लिए हैं, उन्हें उड़ाया भी है। दरअसल Qatar, turkey और पाकिस्तान, इन तीनों के बीच में एक मिलिट्री एक्सरसाइज हुई थी, जहां पर पार्टिसिपेट किया था Qatar के राफेल्स ने, turkey के F sixteen ने और पाकिस्तान के JF 17 ने, जो कि टेंथ जनरेशन का फाइटर जेट है सब बताया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर पाकिस्तान के पायलट्स ने वाकई में कोशिश तो की होगी कि राफेल्स के सीक्रेट्स जान लिए जाएं, क्योंकि राफेल्स turkey, पाकिस्तान और china तीनों के लिए बहुत खतरनाक है। भारत के पास है इसलिए china और पाकिस्तान के लिए सिरदर्द है, France और Greece के पास भी है इसलिए ये turkey के लिए सिरदर्द है। तो इन्होंने कोशिश पूरी की होगी। हालांकि ये चीज़ें इतनी ज़्यादा आसान भी नहीं होती कि आप बिल्कुल देख कर ही एक बार में इसके सीक्रेट्स जान लें। लेकिन दोस्तों इसके अलावा एक प्रोपोगंडा रन ये करवाया गया था कि दरअसल इन फाइटर जेट्स के बीच में एक डॉग फाइट भी हुई थी और जिसमें F sixteen और साथ ही साथ JF 17 जो कि टेंथ जनरेशन का फाइटर जेट है, इन दो फाइटर जेट्स ने Qatar के राफेल्स को हरा दिया था, उसके रेडार्स वगैरह जाम कर दिए थे और ये स्थिति अगर रियल वॉर में क्रिएट हो जाती तो शूट डाउन किया जा सकता था राफेल को। उसके बाद में वाकई में थोड़ा सा विचार हम लोगों को भी आ गया था कि क्या ये वास्तविकता है, हो सकता है इन लोगों ने इस तरह के कुछ प्रयास किए हों। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक प्रश्न ये भी उठता है कि आप JF 17 को देखिए पहले, ये दिखता ही अनफिट है, इसे तो डाइटिंग करवाने की ज़रूरत है,
कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का ये।
यानी इसे कम से कम छः से सात महीना डाइटिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए कितना अनफिट सा लग रहा है ये, ये भला राफेल को कैसे चुनौती दे सकता है। ऊपर से ये china मेड है, पाकिस्तान ने इसे कलर किया है। तो कई विशेषज्ञों ने कहा था कि भैया ये कोरी कट अफवाह है, केवल एक प्रोपोगंडा है, ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है। तो दोस्तों अब Qatar की तरफ से ही इस बात का खुलासा कर दिया गया है, खुद Qatar की एयरफोर्स ने किया है कि दरअसल ऐसी कोई भी घटना नहीं हुई थी। इन्होंने साथ ही साथ ये भी कहा कि पाकिस्तान की तरफ से हमें ये आग्रह किया गया था कि इस मिलिट्री डील में जो डॉग फाइट करवाई गई थी इन फाइटर जेट्स के बीच में, इसके परिणाम क्या हुए, क्या रिजल्ट निकला, इसके बारे में पब्लिकली कोई भी जानकारी नहीं दी जाए। यानी पाकिस्तान ने पहले Qatar वालों को समझा दिया कि आप कुछ मत बोलिएगा, जो बोलना है हम सब बोल देंगे। तो यहाँ पर Qatar ने पूरा स्पष्ट किया है कि राफेल के आसपास आने की भी ताकत F sixteen या फिर JF 17 नहीं कर सकते। इनके कई बार यानी मल्टीपल टाइम रेडार वगैरह जाम कर दिए थे राफेल ने। मैंने आपको याद होगा दोस्तों कुछ समय पहले एक वीडियो बना कर दिया था कि राफेल का स्पेक्ट्रा इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम इतना ज़्यादा स्ट्रांग है कि उसने सू थर्टी फाइव के रडार्स को कई बार जाम कर दिया। तो दोस्तों अब आप सोचिए कि सू थर्टी फाइव को अगर हरा सकता है राफेल, तो JF 17 जो कि न जाने किस ज़माने का किस कैटेगरी का फाइटर जेट है, वो भला राफेल को कैसे टक्कर दे सकता है। यानी अगर राफेल पाकिस्तान के पास होता और भारत के पास नहीं होता तब भी एक्चुअली मेरे वर्ड्स यही होते। जी हाँ, मैंने एक वीडियो में कहा था कि राफेल हमारे पास है इसलिए वो अच्छा नहीं है, वो अच्छा है इसीलिए हमारे पास है, उसकी अच्छाइयों को देखते हुए ही हमने ख़रीदा है। तो इस तरह का प्रोपोगंडा इन लोगों ने रन किया है जिसका कि कोई भी सेंस नहीं निकलता। दुनिया भर के लोग पहले ही भाप गए थे।
अगर F16 का एक बार बोल दिया होता केवल तो समझ में आ जाता, ठीक है वो अमेरिकन मेड है, हो सकता है थोड़ा बहुत पॉसिबिलिटीज़ बनती है, लेकिन JF 17 की ताकत ही नहीं है इतनी कि वो राफेल के आसपास भी फटक पाए। china के विशेषज्ञ खुद कहते हैं कि हमें राफेल को काउंटर करने के लिए तीन-तीन जेट्स लगाने पड़ेंगे, जिसमें एक J twenty होगा। आप सोचिए अब। तो दोस्तों ये कोरी कट अफवाह थी और इस खुलासे के बाद में पाकिस्तान, turkey, china तीनों ही बेनकाब हो चुके हैं। इन लोगों को मेरे ख्याल से अब मुंह छुपाने के लिए जगह नहीं मिलेगी।